ओम शांति। भगवान स्वयं कहते हैं, बच्चे मैं तुम्हारे लिए हथेली पर स्वर्ग लाया हूँ। स्वर्ग मेरी रचना है, मेरी संपदा है, तुम उसके मालिक हो। तुम स्वर्ग में जाओगे, तुम सब उसके मालिक होंगे। सब कहेंगे हमारा भारत। लेकिन बहुत ज़्यादा अधिकार होगा, प्रकृति पर भी अधिकार होगा। तो हमें राजाई पानी है, ये उमंग उत्साह हमारे मन में होना चाहिए। हमें 8 घंटे योग की ओर चलना है, कर्म करते हुए बहुत अच्छी योग युक्त स्थिति बनानी है ताकि हम परम सुख के अधिकारी बन जाएं। ये परम सुख सवेरे बहुत मिलता है, जब प्रकृति शीतल होती है, जब चारों ओर सब कुछ शांत होता है, उस टाइम परमात्मा मिलन का सुख प्राप्त करना वो सतयुगी राजाई से भी श्रेष्ठ है। परंतु राजाई भी प्राप्त तो करनी है तो रजाई तो छोड़नी पड़ेगी सवेरे सवेरे। अगर रजाई खींचती रहेगी, अगर बेड खींचती रहेगी तो वो सुंदर समय हमारे हाथ से निकल जाएगा। भगवान सवेरे सवेरे वरदान देने आते हैं, हमें बहुत कुछ सिखाने आते हैं, समस्याओं का हल सुझाते हैं, हमारे सिर पे अपना वरदानी हाथ रखते हैं, हमें बहुत प्यार और पुचकार देते हैं, हल्का कर देते हैं, बोझ हर लेते हैं। सवेरे परम सुख उनसे प्राप्त करें। सतयुग की राजाई तो है ही बहुत बड़ी प्राप्ति, क्योंकि ये जो 108 रतन हैं ये हीरो एक्टर भी बन जाएंगे। इनकी चर्चा हम आगे करेंगे, लेकिन हमें इस समय ये जो पुरुषोत्तम संगम युग चल रहा है, जबकि इस धरा पर भगवान का गुप्त कार्य चल रहा है जो मनुष्यों को, ज्यादा मनुष्यों को पता नहीं है, पर बहुत सारे लाखों लोग इससे जुड़ चुके हैं, उनका परमात्मा मिलन हो चुका है, वो विषय विकारों से मुक्त हो चुके हैं, उन्होंने अपने खान पान को शुद्ध कर लिया है। बाबा कह रहे थे, आज मामा कह रही थी, मलेच्छ खान पान ये देवताओं का भोजन नहीं है, ये नॉन वेज, ये गंदगी, ये तो आसुरी संपदा का भोजन है। आजकल वही हाल हो गया है सबका। अच्छे अच्छे लोग, रॉयल कहलाने वाले लोग इस मार्ग पे चल पड़े, इसको रॉयल्टी समझ बैठे हैं, लेकिन रॉयल्टी और पर्सनालिटी कुछ और है। ईश्वरीय महावाक्यों में हमने दोनों की बड़ी गुह्य डेफिनेशन सुनी है। तो सवेरे सवेरे हम परमात्मा सुख प्राप्त करें।
और याद रखें, परमात्मा सुख इतना भर लें स्वयं में कि जो भी हमारे वाइब्रेशंस में आ जाए, हमारे औरा के बीच आ जाए, उसके दुख समाप्त होने लगे, उसका चित्त शांत होने लगे, वो सुखी हो जाए। एक खजाना है ये बहुत बड़ा। ये सुख सांसारिक सुखों से बहुत बढ़कर है। इसको अतीन्द्रिय सुख कहा जाता है और ये भगवान के महावाक्य हैं। अतीन्द्रिय सुख पूछना हो तो उन बच्चों से पूछो जो आत्माभिमानी होके रहते हैं। देह भान से न्यारे होते चलना, आत्मा के सभी गुणों और शक्तियों का स्वरूप बनते चलना, इससे ये अतीन्द्रिय सुख, बहुत गहरा सुख, सच्चा आत्मा का सुख प्राप्त हो जाता है। ये हमें प्राप्त करना है। जो ये सुख प्राप्त कर लेंगे, जन्म जन्म कलयुग के अंत तक भी वो सुखी रहेंगे। शांति का खजाना बहुत बड़ा है। परमात्मा शांति हमें प्राप्त हो रही है। उसने इतना सुंदर ज्ञान दे दिया कि ज्ञान को सुनते सुनते ही चित्त शांत हो जाता है। सारी बेचैनियां, जीवन की सारी टेंशन, सारी अशांति, सारे मन के बोझ, मन का विचलित होना सब रुक जाता है। ये ईश्वरीय ज्ञान से ही संभव है। ये कोई जबरदस्ती मन को जीरो कर देने की बात नहीं है कि मन कुछ सोचे ही नहीं, ऐसा तो हो भी नहीं सकता। और कोई अगर जबरदस्ती करेगा तो उसके ब्रेन पर इसका बुरा असर आएगा, वो जीवन के लिए अच्छा नहीं होगा। तो नेचुरल हम अपने जीवन को, अपने चित्त को शांत कर लें ज्ञान के द्वारा, राजयोग के द्वारा। ये बहुत बड़ा खजाना है। हमारे खजाने हैं पवित्रता संसार में, जिसकी लोगों को ज़्यादा नॉलेज नहीं है। पवित्रता सुख शांति की जननी है। आज दुख शांति बढ़ ही इसलिए रहा है कि इम्प्योरिटी बहुत बढ़ गई है। दृष्टि भी इम्प्योर, तो बोल भी इम्प्योर, तो फीलिंग भी इम्प्योर, दैहिक दृष्टि, इनसे जो योगी हट जाता है उसको परम शांति प्राप्त होती है। वो पवित्रता के खजाने से स्वयं को भरपूर कर लेता है। उसको ये संपूर्ण प्रकृति भी बहुत साथ देती है। तो सभी को ये मालूम होना चाहिए, भगवान गुप्त रूप से ये अपना दिव्य कार्य कर रहे हैं। पर इतना गुप्त भी नहीं है कि किसी को पता ना हो। बहुतों को पता चल गया और वो इससे जुड़ गए हैं और स्वयं को इन सभी खजानों से भरपूर कर रहे हैं। उन्होंने बोल दिया है, एकांत रमण करो, एकांत का सुख प्राप्त करो, एकांत में ज्ञान का चिंतन करो, एकांत में अपने से बातें करो। भगवान आया है सब कुछ देने के लिए, मैं उनसे सब कुछ कैसे प्राप्त करूं? वो मुझे अपना संपूर्ण भाग्य देने आया है। भाग्य बहुत बड़ी चीज होती है। कई लोग भाग्य को नहीं मानते, वो कहते कर्म ही सब कुछ है, लेकिन कर्म से जो फल मिलता है उसको ही भाग्य कहते हैं, और भाग्य कहीं लिखा हुआ नहीं है। इसलिए लोग नहीं मानते कि उन्हें बता दिया जाता है भाग्य कहीं लिखा हुआ है, उस अनुसार सब कुछ मिल रहा है। हमारे कर्म ही हमारे भाग्य का निर्माण कर रहे हैं। तो शिव बाबा कहते हैं मैंने तुम्हें भाग्य की रेखा खींचने की कलम दे दी है। श्रेष्ठ कर्म ही वो कलम है, और श्रेष्ठ कर्म इस समय कुछ अति श्रेष्ठ हैं। दुनियावी श्रेष्ठ कर्मों से बहुत ज़्यादा अलौकिक है। किसी को भगवान से मिला देना, किसी को मुक्ति, जीवन मुक्ति का मार्ग दिखा देना, किसी के जीवन में आने वाली समस्याओं और बाधाओं को समाप्त करा देना, किसी को ऐसी राजयोग की विद्या सिखा देना कि वो स्वयं बहुत शक्तिशाली बन जाएं। ये श्रेष्ठ कर्म, ये पुण्य कर्मों का खजाना बहुत ही बड़ा है। इसका जो फल मिलता है वो स्वर्ग का भाग्य। तो हमारे हाथ में है, बाजी हमारे पाले में आ गई है, हम क्या प्राप्त करें। इतना ही नहीं कि कोई इन चीज़ों से हमें केवल भविष्य का भाग्य ही मिलेगा, लेकिन वर्तमान समय जब युग परिवर्तन होगा तो अचानक बहुत कुछ होता रहेगा, अचानक खेल बिगड़ता हुआ नजर आएगा। जो कभी मन में सोचा नहीं था वो अचानक ऑल ऑफ ए सडन दिखाई देगा। मनुष्य भयभीत हो जाएंगे, बहुतों को समझ में नहीं आएगा कि करें क्या। तो हम सभी अभी से बहुत अच्छा अभ्यास कर लें, भगवान हमारा साथी है, वो हमें साथ दे रहा है। तो उस टाइम उसका साथ होने के कारण हमें समझ में आ जाएगा कि हमें क्या करना है। तो परमात्मा सुख, परमात्मा साथ, उसकी गाइडेंस हम सबको निरंतर मिल रही है। ये बहुत बड़े खजाने हैं। ज्ञान बहुत बड़ा खजाना मिल रहा है। एकांत में उसका चिंतन करने से हमारी बुद्धि बहुत शुद्ध हो जाती है, डिवाइन हो जाती है, और ये बुद्धि जन्म जन्म हमारे साथ चलेगी। बुद्धि और मन आत्मा की अविनाशी शक्तियां हैं, हमारे हाथ में है। हम अगले 5000 वर्ष के लिए, चारों युगों के लिए अपनी बुद्धि कैसी बनाना चाहते हैं, जैसी बनाना चाहें बना सकते हैं ज्ञान के द्वारा, प्योरिटी के द्वारा। तो आइए हम गहन चिंतन करें इस पुरुषोत्तम संगम युग पर। शिव बाबा से हम अच्छे से अच्छा क्या लें ताकि हम भरपूर हो जाएं और जब हम इस संसार से जाएं तो खाली हाथ नहीं, भरपूर होकर जब भगवान के पास पहुंचे तो वो भी खड़े होकर हमारा सम्मान करें। ओम शांति।